Sunita's Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे sarso ka saag. इसके लिए मैंने 400 ग्राम sarso ka saag लिया है 200 ग्राम पालक है और 100 ग्राम बथुआ लिया है। सबसे पहले मैंने इनको अच्छी तरह से साफ़ कर लिया था। साफ़ करने के बाद मैंने उसे धो लिया। धोने के बाद मैंने काट लिया है, मैंने बारीक काट लिया है। इसे मैं मिक्सी में पीस के नहीं बनाऊँगी, ऐसे ही बनाऊँगी। पंद्रह बीस लहसुन की कलियाँ है और इतने साइज़ का अदरक लिया है। आधा कटोरी मैंने देसी घी लिया है, दो मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं, एक बड़े साइज़ का प्याज है, एक कप मैंने पानी लिया है। इस साग में मैं एक कप पानी डाल के बनाऊँगी। तीन सूखी लाल मिर्च है दो जो तड़के के लिए रहेंगी। एक चम्मच, छोटे चम्मच से एक चम्मच हल्दी पाउडर है, पाँच हरी मिर्च है। मिर्च की मात्रा कम या ज़्यादा आप रख सकती हैं। नमक स्वाद अनुसार है। बड़े चम्मच से एक चम्मच मैंने मक्की का आटा लिया है। चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले कुकर में हम साग को डाल देंगे। ये मैंने डाल दिया है। अब इसमें मैं पानी डालूँगी। एक कप पानी है। नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि तड़के के लिए भी हमें नमक चाहिए। थोड़ा सा मैं इसमें हरी मिर्च डाल दूँगी। थोड़ा सा लहसुन अदरक डाल देंगे हम। और इसे मीडियम आंच पर दो सीटी लगाएँगे। ये देखिए दो सीटी लग गया है। अब हम इसे अलग रख देंगे, कढ़ाई चढ़ा देंगे। कढ़ाई जब गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें घी डाल दूँगी। इस साग में थोड़ा घी की मात्रा ज़्यादा लगता है, मैंने ज़्यादा घी डाला है। आप चाहें तो घी कम भी डाल सकते हैं। घी जब पिघल जाएगा तब मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। मैंने प्याज डाल दिया है, अदरक लहसुन डाल दिया है, हरी मिर्च डाल देंगे। मीडियम आंच पे दो से तीन मिनट तक हम इसे भूनेंगे। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला था साग में, इसलिए यहाँ पे थोड़ा कम डालेंगे नमक। हल्दी डाल देंगे और इसको मीडियम आंच पे दो से तीन मिनट तक हम इसी प्रकार से भूनने भुनेंगे। ये देखिए तीन मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें साग डाल दूँगी।
ये देखिए पानी निकल आया है। इस पानी को हमने फेंकना नहीं है, इसको हम तड़के में डालेंगे। साग समेत ही इसी तरह से डालना है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे साग को। ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें मक्की का आटा डाल डाल देंगे। यहाँ पे यदि आपके पास घोटने वाला होता है, जो साग को घोटते हैं वो है, तो आप उससे इसको अच्छे से घोट सकती हैं। यहाँ पे मैं पोटैटो मैशर का यूज़ कर रही हूँ। सात से आठ मिनट तक हम इसी तरह से घोटेंगे। ये हमारा साग तैयार है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ पे घी डाल के, लाल मिर्च डाल के हम तड़का लगा लेंगे। यह हमारा sarso ka saag तैयार है। यदि आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you.